Hi friends, welcome back. मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar Pune से आप सभी का मैं मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत करती हूँ। बेसिकली मेरे जो रनिंग प्रेग्नेंट फ्रेंड्स है, रनिंग प्रेग्नेंट व्यूअर्स है, उनके लिए एक ख़ास शॉर्ट वीडियो लेके आई हूँ जो हर अल्टरनेट प्रेग्नेंट लेडी का कंप्लेंट रहता है कि डॉक्टर मुझे pregnancy में वीकनेस बहुत ज़्यादा रहता है, मेरा stamina बहुत कम हुआ है, मुझे बिल्कुल भी काम करने की इच्छा नहीं होती है, कांस्टेंट सोने की इच्छा होती है। तो आज के वीडियो में मैं आपको कुछ खास टिप्स बताने वाली हूँ जिससे आपका वीकनेस कम हो जाएगा और आपका stamina बढ़ेगा। बहुत ही बेसिक और सिंपल से टिप्स है फ्रेंड्स, कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, जो डेली आप आपके रूटीन में फॉलो कर सकते हैं। पहला टिप आएगा कि आपको नींद अच्छे से लेनी है। अगर आपकी नींद कंप्लीट नहीं हो रही तो उसकी वजह से भी आपको थका थका लगेगा, वीकनेस लगेगा, आपका stamina कम रहेगा, आपको काम करने की इच्छा नहीं रहेगी। तो आप नींद अच्छे से लेने का ट्राई करो। जो भी आपके नींद के, जो भी आपके वीक पॉइंट है वो वीक पॉइंट आप फॉलो करते रहो। मानो किसी को प्रॉपर शांति चाहिए, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं चाहिए, अंधेरा चाहिए, ये टाइम पे सोने के बाद नींद आती है, तो वो जो भी चीज़ें हैं आपकी वो उसको फॉलो करते रहो। pregnancy में आइडियली रात को आठ घंटा और दिन में दो घंटा नींद बेसिक रिक्वायर्ड है, यानी टोटल दस घंटा आपको नींद चाहिए। जितनी आपकी नींद अच्छे से रहेगी उतना आपका stamina अच्छे से रहेगा, आपको एनर्जेटिक फील हो जाएगा। दूसरा इम्पोर्टेंट टिप रहेगा कि आपको तीन से चार लीटर टोटल लिक्विड इंटेक लेना है चौबीस घंटे में। तीन से चार लीटर यानी क्या, आप बारह से पंद्रह ग्लासेस पूरे दिन में पानी पीने का ट्राई करते जाओ। तीन से चार बिसलेरी के बॉटल आपके ख़त्म होने हैं। इसके साथ में आप डेली कोकोनट वाटर लेने का ट्राई करो, आप डेली नींबू शरबत लेने का ट्राई करो, आप डेली जूसेस, होममेड जूसेस लेने का ट्राई करो। जो रियल ट्रॉपिकाना के जूसेस आते उसमें थोड़े बहुत प्रिजर्वेटिव्स रहते, शुगर रहता है, तो इसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, stamina कम हो जाता है। तो जितना जमता है आप फ्रेश जूसेस लेने का ट्राई करो। तीसरा इंपॉर्टेंट टिप रहेगा मेरा कि आप थोड़ी बहुत बेसिक एक्सरसाइज करने का ट्राई करो, थोड़ा बहुत। मानो ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे आप, अनुलोम विलोम करेंगे, मेडिटेशन करेंगे, एक fifteen to twenty minutes time निकालो। कहीं पे भी आप ऑफिस में बैठे हैं, ब्रेक है थोड़ा सा या घर में है, आप fifteen to twenty minutes breathing exercise करने का ट्राई करो। बाकी जो pregnancy रिलेटेड एक्सरसाइज है जिसके बहुत सारे वीडियोस हम लोगों ने पब्लिश किए हैं, तो थोड़ा टाइम निकालो खुद के लिए और एक्सरसाइज करने का ट्राई करो। एक्सरसाइज से क्या होगा कि आपके थ्रू आउट बॉडी को, बॉडी के हर सेल को ब्लड सप्लाई अच्छे से जाएगा, ऑक्सीजन का सप्लाई अच्छे से जाएगा और उसकी वजह से आपके हर बॉडी की सेल एनर्जेटिक फील करेगी, उसको ऑक्सीजन और ब्लड सप्लाई अच्छे से जाएगा तो वो अच्छे से काम करेगी, आपको एनर्जेटिक फील आएगा, आपका stamina बढ़ेगा और आपको ऐसे लगेगा नहीं कि आप थक गए हैं, आपको सोने की इच्छा होगी, ऐसा नहीं लगेगा। आप एनर्जेटिक फील करेंगे तो आप कम से कम आधा घंटा या पंद्रह बीस मिनट तो एक्सरसाइज करने का ट्राई करो। और एक इंपॉर्टेंट टिप रहेगा कि वॉक करने का ट्राई करो। अगेन वॉक करने का भी सेम फंडा है, आपके बॉडी का ब्लड सप्लाई बढ़ता है, बॉडी का सर्कुलेशन एक्टिव होता है, आपके बॉडी के हर सेल को ऑक्सीजन सप्लाई अच्छे से जाएगा और आपका stamina बढ़ेगा। चौथा इंपॉर्टेंट टिप रहेगा मेरा कि आप आपका डाइट अच्छा रखो, बैलेंस डाइट रखो। मानो आपको बहुत सारा चटपटा या फिर बेकरी के चीज़ें ये सब खाने की अगर आदत है तो उसको थोड़ा कम करो, थोड़ा हेल्दी फूड खाने का ट्राई करो। ग्रीन लीफी वेजिटेबल कंपलसरी आने हैं आपके डाइट में, आपके डाइट में सैलड कंपलसरी आना है, आपके डाइट में फ्रूट्स कंपलसरी आने हैं, आपके डाइट में प्रोटीन काफ़ी होना है, आपके डाइट में ड्राई फ्रूट्स काफ़ी होने हैं। तो ये बैलेंस डाइट अगर आपने लिया तो आपके बॉडी को न्यूट्रिएंट्स अच्छे से जाएंगे, आपके टिश्यू अच्छे से काम करेंगे और आपको एनर्जेटिक फील होगा। बाकी डाइट में कुछ कुछ छोटे छोटे घरेलू उपाय भी मैं आपको बताऊंगी कि आपको डाइट में लहसुन कंपलसरी यूज़ करना है। बहुत सारे लोगों को प्याज लहसुन पसंद नहीं रहता है, लेकिन लहसुन आप यूज़ करते जाओ, वो भी आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। आप हल्दी अच्छे से यूज़ करते जाओ, आप अदरक यूज़ करते जाओ, आप देसी घी यूज़ करते जाओ, तो ये जो आयुर्वेदिक होम रेमेडी है ये भी अपने को सेकेंडरी सपोर्ट करते, अपने बॉडी के या टिश्यू का डीजनरेशन वो नहीं होने देती। अपने बॉडी के जो वेस्ट मटेरियल है, अपने बॉडी के जो टॉक्सिक मटेरियल है, वो जल्दी से अपने बॉडी से यूरिन के थ्रू या स्वेट के थ्रू या मोशन के थ्रू वॉश आउट हो जाते। तो ये जो अपने घरेलू उपाय है जो अपने घर के लोग अपने को बोलते रहते हैं, आप दही खाने का ट्राई करो रोज़ या अल्टरनेट डे, आप छाछ लेते जाओ, तो ये सब चीज़ें हैं, नींबू लेते जाओ, आपके डाइट में ये सब चीज़ें इंक्लूड करो अगर आप रेगुलरली नहीं लेते हैं तो। तो इसकी वजह से आपकी बॉडी को सपोर्ट मिलेगा, आपके बॉडी को एनर्जी मिलेगी, हर सेल को अच्छा न्यूट्रिशन मिलेगा, आप एनर्जेटिक फील करेंगे, आपका वीकनेस कम हो जाएगा और आप आपकी pregnancy अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। बहुत सारे पेशेंट हम लोग को पूछते हैं कि डॉक्टर सर्टिफिकेट दे दो, मुझे बहुत ज़्यादा बैक पेन हो रहा है, मुझे बहुत ज़्यादा वीकनेस है, मुझे ऑफिस में सर्टिफिकेट सबमिट करना है, छुट्टी डालनी है और मुझे घर पे रेस्ट करनी है, मेरे ऑफिस का बहुत हेक्टिक शेड्यूल रहता है। लेकिन फ्रेंड्स वैसा नहीं है, आप आपका ऑफिस एंजॉय करो, ये सभी टिप्स आप फॉलो करते रहो, आप आपकी pregnancy भी एंजॉय करेंगे, ऑफिस का काम भी कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स अपना जो आज का शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो है कि pregnancy में आपका stamina बढ़ाने के लिए कौन से कौन से टिप्स फॉलो करने हैं, वो अगर आपको यूज़फुल लगा होगा, आपको इम्पोर्टेंट लगा होगा, तो आपके रनिंग प्रेग्नेंट फ्रेंड्स जो है उनके साथ ये शेयर करो, उनको भी देखने को बोलो। हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank You.